जय हिंद साथियों, स्वागत है आपका आपके अपने परिवार भारतवर्ष Classes में। इस वीडियो में हम आज दिनांक 23 अक्टूबर 2024 बुधवार को प्रार्थना सभा के क्रम में पढ़े जाने वाले मुख्य समाचार, पूछे जाने वाले समान ज्ञान प्रश्नोत्तरी के प्रश्न और आज के सुविचार बहुत ही शानदार तरीके से करने वाले हैं। तो चलिए प्रारंभ करते हैं आज के सुविचार के साथ। आज का सुविचार कहता है, जीवन एक अनंत सफर है, इसे खुशी से भरो और सपनों को पूरा करके करने का इरादा रखो। Life is an endless journey, fill it with joy and set the intention to fulfil your dreams. ठीक है, चलिए आज का समान ज्ञान प्रश्नोत्तरी का प्रश्न है प्राथमिक स्तर का, कक्षा एक, दो, तीन, चार, पाँच के बच्चों को ये पूछा जाएगा। कहता है पहला प्रश्न, बूझो पहेली, चलने को तो चलता हूँ, गर्मी में सुख पहुँचाता हूँ, पैर भी है मेरे तीन मगर आगे नहीं बढ़ पाता हूँ। ये क्या है जी? तो यह है पंखा। ठीक है, चलता है यानी घूमता है, इसके पैर तीन होते हैं और गर्मी में सुख पहुंचाते हैं। दूसरा प्रश्न पूछा गया, अंतरिक्ष से जाने वाले व्यक्ति को क्या कहा जाता है? अंतरिक्ष में जाने वाले व्यक्ति को क्या कहा जाता है? इसको बोलते हैं अंतरिक्ष यात्री। ठीक है, एस्ट्रोनॉट। ट्रैफिक लाइट का कौन सा रंग प्रतीक्षा को दर्शाता है, यानी इंतजार करो, तो यह है पीला। तीन रंग होते हैं, लाल का मतलब रुक जाओ, पीला का मतलब इंतजार करो और हरा का मतलब चले जाओ। आपके भाई, आपके माँ के भाई को रिश्ते में आप क्या कहेंगे? मामा कहेंगे। अपने माँ के भाई को मामा कहते हैं। 115 गुना शून्य का मान क्या होगा? देखिए, किसी भी संख्या को जीरो से गुना करते हैं तो उत्तर हमेशा जीरो होता है। कितनी भी बड़ी संख्या होगा, पाँच हजार होगा, पाँच लाख होगा, पाँच करोड़ होगा, पचास करोड़ होगा, उसको जीरो से गुना कर देंगे तो उत्तर हमेशा जीरो आएगा। उच्च प्राथमिक स्तर का प्रश्न है, कक्षा छः, सात और आठ के बच्चों को पूछा जाएगा। पहला प्रश्न दे रखा है, गाजर किस विटामिन का समृद्ध स्रोत है? यहाँ पे सही उत्तर होगा विटामिन ए। पटना नगर का प्राचीन नाम क्या था? तो यहाँ पे सही उत्तर था पाटलिपुत्र। ठीक है, पाटलिपुत्र इसका प्राचीन नाम था। धुआंधार जलप्रपात भारत के किस राज्य में स्थित है? तो यह मध्य प्रदेश में है। मनु भाकर किस खेल से संबंधित है? तो ये निशानेबाज है मनु भाकर। इनको अब यहाँ पर जो 2024 का ओलंपिक हुआ है उनमें उसमें इन्हें मेडल भी मिला है। ठीक है, Bronze medal. Train driver को क्या कहा जाता है? तो इनको लोको पायलट बोलते हैं जी। अगला प्रश्न दे रखा है, माध्यमिक स्तर का प्रश्न, कक्षा नौ, दस, ग्यारह, बारह के बच्चों को पूछा जाएगा। यहाँ पे कहता है पहला प्रश्न, दूध की शुद्धता का मापन किस यंत्र से किया जाता है? तो इसको लैक्टोमीटर से मापते हैं। राष्ट्रीय जनगणना कितने वर्षों के अंतराल पर होती है? तो प्रत्येक दस वर्ष के अंतराल पर जनगणना होती है। विक्रम साराभाई अंतरिक्ष अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? तो यह तिरुवनंतपुरम केरल में स्थित है। झारखंड का शिमला किसे कहते हैं? रांची को। जापानी राष्ट्रीय पोशाक को क्या कहते हैं? इसे किमोनो कहते हैं। ये था सामान्य ज्ञान प्रश्नोत्तरी का प्रश्न। अब हम करते हैं आज के मुख्य समाचार। तो यहाँ पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ब्रिक्स सम्मेलन के लिए रूस रवाना। इस बार ब्रिक्स सम्मेलन में कई नए देश हो सकते हैं शामिल। नए अंतर्राष्ट्रीय भुगतान प्रणाली की घोषणा की संभव। आप सभी जानते हो कि यहाँ पे ब्रिक्स की बात करें, B R I C X, कल ही मैंने बताया था कितने देश हैं, पांच देश हैं। कौन कौन से? ब्राजील, रूस, यहाँ ब्राजील, रसिया, इंडिया, चाइना और साउथ अफ्रीका। यहाँ पर चाइना की मुलाकात, यहाँ पे इंडिया की मुलाकात चाइना से बहुत वर्षों के बाद होने वाली उनके यहाँ पे प्रधानमंत्री से। राष्ट्रीय खबर है, भारत चीन के बीच खत्म हुआ सीमा विवाद। एलसी पर सैन्य गतिरोध खत्म करने के लिए दोनों देशों ने मंगलवार को पेट्रोलिंग समझौते को दिया अंतिम रूप। राज्य की खबर है, नेतरहाट आवासीय विद्यालय में नामांकन के लिए प्रवेश परीक्षा 27 अक्टूबर 2024 को होगी। इसके लिए परीक्षार्थी जैक की वेबसाइट से एडमिट कार्ड कर सकते हैं डाउनलोड। खेल जगत का समाचार है, कॉमनवेल्थ गेम्स 2026 से हॉकी, कुश्ती, बैडमिंटन, शूटिंग सहित नौ खेलों को हटा दिया गया, जिसमें भारत सबसे ज़्यादा मेडल की होती थी उम्मीद। शिक्षा कैरियर टेक्नोलॉजी का यहाँ पे समाचार है, गूगल में नौकरी करने के इच्छुक व्यक्ति के लिए गूगल ने अपने डिजिटल मार्केटिंग अप्रेंटिसशिप प्रोग्राम के लिए नोटिफिकेशन जारी कर आवेदन आमंत्रित आमंत्रित किया है। यह कोर्स दो साल की अवधि की होगी, जिसमें हैदराबाद, बेंगलोर में रहकर कर सकते हैं अप्रेंटिस की कोर्स। आज का यहाँ पे प्रेरक प्रसंग मोटिवेशनल स्टोरी है। एक गुलाम व्यक्ति था, गुलाम मतलब किसी का दास था, किसी के अधीन था। तो एक गुलाम व्यक्ति था, उसका मालिक बहुत ही निर्दयी था, इसलिए गुलाम जंगल में भाग गया। वहां उसने एक शेर देखा, शेर को दर्द हो रहा था, उसके पंजे में एक कांटा फंसा हुआ था। गुलाम व्यक्ति शेर के पास गया और उसका कांटा निकाल दिया। अब शेर का दर्द कम हो गया।
एक दिन गुलाम को उसके मालिक ने पकड़ लिया। उसका मालिक उसे भूखे शेर के सामने करने का आदेश देता है। गुलाम समझ चुका था कि उसकी मृत्यु निश्चित है, लेकिन क्या आश्चर्य हुआ जब शेर दहाड़ता हुआ आया और उसने गुलाम को नहीं बल्कि उसके मालिक को मार डाला। यह वही शेर था जिसकी गुलाम ने जान बचाई थी। संदेश है कि सुख दुख में एक दूसरे का सहयोग करना चाहिए। आज का महत्वपूर्ण दिवस है 23 अक्टूबर 2024, मोल दिवस हर 23 अक्टूबर को मनाया जाता है। यह दिन एवोगैड्रो संख्या की याद में मनाया जाता है, जो रसायन विज्ञान में एक बुनियादी माप की इकाई है। रसायन विज्ञान में रुचि पैदा करने के लिए इस दिन की शुरुआत की गई थी। आज विश्व हिम तेंदुआ दिवस है। हर साल 23 अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय हिम तेंदुआ दिवस मनाया जाता है। आज हिम तेंदुए की रक्षा करने के तरीके और इसके बारे में और अधिक जानने का भी दिन है। यह तेईस यह दिवस 23 अक्टूबर 2023 को 2013 को बिश्केक किर्गिस्तान में बिश्केक घोषणा के साथ वैश्विक हिम तेंदुआ और पारिस्थितिकी तंत्र संरक्षण कार्यक्रम G S L E P को सभी हिम तेंदुआ क्षेत्र के देशों द्वारा अपनाए जाए जाने के अवसर पर पहली बार मनाया जाता है। आज का वर्ड ऑफ द डे है शिमर, यानी चमकना। सेंटेंस ऑफ द डे है the wet in lake shimmer in sunlight, झील का पानी सूरज की रोशनी में चमकता है। छात्र प्रतिज्ञा जो आप डेली पढ़ते हो। तो ये था आज का समाचार, समान ज्ञान प्रश्नोत्तरी के प्रश्न और शानदार सा मोटिवेशनल स्टोरी। वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। यदि आप भारतवर्ष Classes पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा बच्चा। धन्यवाद।